इस खेती में जहाँ पर हम खड़े हैं वो इतना खरपतवार होता था, इतना करगा होता था, मुझे एक ही एकड़ को निंदवाने के लिए कम से कम पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये लग जाया करता था।
जी।
लुआई का समय करीब हो चुके हैं लगभग, फिर भी जो ऊपर का जो पत्ता है वो हरा है, जो इसको भोजन बना करके दे रहा है और पूरा दाना पकाने की क्षमता रखता है।
झंडा जी नमस्कार किसान भाई और मेरे साथियों, अतुल्य कृषि में आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, अभी हम यहाँ पर आए हुए हैं श्री गणपत साहू जी के यहाँ, जो कि छपारा ग्राम के अंतर्गत हमारा जो राजनांदगांव जिला छत्तीसगढ़ के अंतर्गत आता है। तो ये हमारे एक सफल किसान है जो धान की साधारण खेती को छोड़ करके वह अभी हाईटेक नई तकनीकों के साथ जो है अपनी धान की खेती कर रहे हैं। तो उनको कितना बेनिफिट देखने को मिला है, कि वाकई में उनको फ़ायदा हो रहा है क्या, तो इसके बारे में हम जानने चाहेंगे। उससे पहले हम यहाँ पर आप लोगों को किसान भाई से मिलाएंगे। सर, हमारे सामने जो किसान भाई हमको देख रहे हैं उनको अपना परिचय देंगे।
मेरा नाम गणपत राम साहू, ग्राम छपारा, पोस्ट ढारा, डोंगरगढ़, राजनांदगांव से हूँ।
जी।
आप सभी किसान भाइयों को जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।
कितने एरिया में आपने ये फसल, फसल जो है लगा कर रखी है?
इस एरिया में तो अभी फ़िलहाल एक एकड़ बीस डिसमिल है और बाकी जो खेती है वो अन्य साइड पे है।
जी। जी, हाँ। तो यहाँ पर हम जो है एक एकड़ डेढ़ एकड़ लगभग उसमें देख पा रहे हैं।
हाँ हाँ जी।
तो अभी जो हम इसकी फसल के बारे में पूरी बात करेंगे। इसकी बुआई आपने किस तरह से की थी, कि, प्रति एकड़ में कितने बीज लगे थे, हमारे किसान भाई को बताएंगे इसमें।
मुझे प्रति एकड़ सात किलो के और ये जो मैंने इसका रोपा है, सॉरी उनारी करवाया है मैंने इसको, और उनारी करवाने के पंद्रह से बीस दिन के अंदर में मैंने इसमें कंपनी की तरफ से जो दवाई दिया गया था खरपतवार नाशक, उसका छिड़काव किया, जिसमें बहुत अच्छा रिजल्ट आया।
जी। जी।
इसमें किसी भी प्रकार का कोई बन नहीं बचा। साथ ही साथ इसमें जो करगा दिखते थे, करगा से हम सब परेशान रहते थे, वो भी पूर्णतः साफ हो चुके हैं।
जी।
उसके बाद पंद्रह से तीस दिन बाद में, और इसमें क्या है, निंदाई गुड़ाई का कोई समस्या ही नहीं आया।
जी, पानी की बचत किस तरह से होती है या नहीं होती है उसको बताइए।
हाँ, पानी की बचत होती है इसमें।
जी।
क्या है, हम अन्य किसानों को, अन्य खेती करते थे, उसमें ब्यासी करना या कोपर चढ़ाना, इसमें पानी की अधिक आवश्यकता होती थी, जिससे हमको पूर्णतः बचत हुआ है।
जी।
पानी कम खेती में बहुत अच्छा खेती है। ये जो धान है कम लागत में और कम बजट में बहुत अच्छा उत्पादन है इसका।
जी, तो सर हम इसमें कितनी लागत हम बचा सकते हैं हमारे किसान भाइयों को, अगर एक अनुमान बताएं प्रति एकड़ में बात करें तो कितनी पैसे हमारे बच जाने वाले हैं इस फसल को लगा करके?
मैं एक मैक्सिमम एक बताता हूँ, एक इस खेती में जहाँ पर हम खड़े हैं वो इतना खरपतवार होता था, इतना करगा होता था, मुझे एक ही एकड़ को निंदवाने के लिए कम से कम पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये लग जाया करता था।
जी। जी।
लेकिन इस बार दवाई का जब प्रयोग किए तो एक ही बार में पूर्ण रूप से वन नाशक समाप्त हो गए।
दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम अभी जान लेते हैं कि सवाना कंपनी का फुल पेज क्या है और यह कैसे काम करता है। दोस्तों, फुल पेज जो है वह हमारे धान की साधारण खेती नहीं है, यह एक नवीनतम और विशेष करके हमारे सीधी बिजाई करने वाले किसान भाइयों के लिए तैयार की गई तकनीक है, जिससे कि हमारे किसान भाइयों की काफ़ी सारी समस्याएं जो है वह दूर हो जाती है। दोस्तों, इसमें जो है स्मार्ट राइस हमको देखने को मिलता है।
स्मार्ट राइस विशेष करके सीधी बिजाई के लिए तैयार की गई है, जो कि समान और कुशल होती है हमारी सीधी बिजाई के लिए। दोस्तों, यह इतना ही नहीं, यह जो है हमारे खरपतवार नाशी का भी काम करता है, जिससे कि हमारे किसान भाइयों की काफ़ी सारी समस्याएं जो है वह यहीं पर दूर हो जाती है। और यह जो सीड है दोस्तों, स्क्वाट के द्वारा ट्रीटेड है, जिसमें कि हमारे अंकुरन की जो होती है वो समान अंकुरन हमको देखने को मिल जाती है। फसल भी हमारी इसमें काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। इसके साथ ही दोस्तों हमको एक वजीर नाम की जो है वह खरपतवार नाशी देखने को मिल जाती है, जिसका इस्तेमाल किसान भाई करते हैं अपनी खेतियों पर, जिससे कि रिजल्ट यह देखने को मिलता है कि यह चौड़ी पत्ती हो गई, करगा हो गए, वह सारी चीज़ों को काफ़ी अच्छी तरीके से यह नियंत्रित कर देता है, उसको उगने नहीं देता है, जिससे कि आप रिजल्ट देख पा रहे हैं यह हमारी फसल जो है वह काफ़ी समान देखने को मिल रही है। जो हमारी सीधी बिजाई करते हैं उन किसान भाइयों के लिए खेती आसान होने वाली है क्या? हमारे किसान भाइयों को सामने बताएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, ये खेती करने में बहुत ही बेनिफिट है। हम लोग किसान लोग क्या करते हैं, बुआई कर देते हैं। बुआई करने के बाद कई किसान ऐसे जो खरपतवार के कारण उस खेती को उपजा ही नहीं पाते, पूर्ण रूप से बीमारियां आ जाती है और उसमें खरपतवार पूर्ण से ढक लेता है उसको।
जी, बीमारियां भी आती हैं।
कई लोग छोटे वर्ग के लोग निंदाई गुड़ाई नहीं करवा पाते, उसका किसानी पूर्ण रूप से ठप हो जाता है। लेकिन नहीं, ये धान बोने से आपको निंदाई गुड़ाई करने की आवश्यकता ही नहीं है। आप बुआई करो, समय समय में उसका दवाई डालो जो कंपनी देते हैं, उसके बाद उसको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, केवल मुनाफा ही मुनाफा है।
जी, बालियों को दिखाना चाहेंगे सर, जैसे हम सामने कैमरे में भी दिखा देंगे, तो ये बालियाँ किस तरह से देखने को मिल रही हैं आपको थोड़ा सा बता देंगे। दिख जाएगा क्या सर? आ रहा है सर? हम्म।
ये जो बालियां हैं, अन्य धानों में देखना अक्सर ये देखने में आता है कि ऊपर का जो धान है वो पक जाया करते थे, लेकिन जो नीचे का है वो हमेशा बदरा हो जाया करते थे, जिससे किसानों को काफ़ी नुकसान होता था, क्योंकि किसान अपना पूर्ण रूप से उसमें लागत लगा चुके हैं।
जी।
अगर इसमें से आधा बदरा हो गए तो हमें नुकसान पूर्णतः नुकसान होता है।
जी।
तो इस चीज़ में अगर बचत देखना है तो ये फुल पैस धान है, बहुत अच्छा पकाई है इसका और पूरा दाना इसका पका हुआ है, जिससे हमें फुल कहना चाहिए, मैं कभी इतना पैदावारी नहीं लिया था, वो पैदावारी मेरे को मिलने वाला है,
जी। जी, तो इसकी कटाई अभी हमारी होने वाली है, स्टेज में पहुंच चुका है।
होने वाली है जी।
और ये ब्रॉड लीफ जो हम देख पा रहे हैं, जिसे हम झंडा पत्ता बोलते हैं, फ्लैग लीफ है, तो इसके बारे में हमारे किसान भाइयों को बताएंगे।
हम्म, हम्म।
ये अभी अभी हरा है, तो इसको कटाने की तैयारी हो चुकी है क्या?
नहीं नहीं, ये कुछ दिन और रहेंगे, कम से कम सात से आठ दिन और रुकूंगा, उसके बाद इसका कटाई होगा।
इसका फ़ायदा बता देंगे। ये जो हरा झंडा पत्ता जो देखने को मिलता है, सामान्य देखने नहीं मिलता, लेकिन हमको इस वैरायटी में देखने को मिल रहा है, तो इसका खासियत बता देंगे।
हम्म हम्म। हाँ हाँ, ये मैं अपने एक अनुभव बताता हूँ। ये जो दाना ऊपर का जो पत्ता हरा है वो ये संकेत देता है कि इसके पूरे दाना को पकाने की संकेत देता है, क्योंकि हाँ, भोजन बनाने में फुल सहयोग करता है, क्योंकि अन्य धान का ऊपर जो है वो पूर्णतः पीला हो जाता है, सूख जाता है।
जी। जी, भोजन बनाने में। जी।
सूख जाने के कारण नीचे के जो दाना है वो पक नहीं पाता। और ये लुआई के समय करीब हो चुके हैं लगभग, फिर भी जो ऊपर का जो पत्ता है वो हरा है, जो इसको भोजन बना करके दे रहा है और पूरा दाना पकाने की क्षमता रखता है।
झंडा जी, अभी इसमें हमारे सामने जो किसान भाई देख रहे हैं उनको आप क्या कहना चाहेंगे, क्या सुझाव देना चाहेंगे?
मैं यही कहूँगा हर किसानों को, हर साल मजदूरी का जो रेट है वो दर प्रतिदर बढ़ते जा रहा है। आप सब लोग फुल पेज का सहारा लें और एक सफल किसान बने।
जी।
फुल पेज एक ऐसा धान है जिसमें निंदाई गुड़ाई का कोई आवश्यकता ही नहीं है, किसानों के पास बचत ही बचत है।
तो दोस्तों, हमने वीडियो में पूरा डिटेल में बात किया, इसमें हमने आप लोगों को दिखाया कि हमारी फसल किस तरह से देखने को मिल रही है। इसके अलावा भी आपके मन में कोई सवाल है तो आप इनके वेबसाइट में जा सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में इनका डिटेल है, नीचे दिए गए नंबर पर भी आप जाकर के उनसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।